हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी लोगों का स्वागत है। एक बहुत मजेदार सा टॉपिक है जिसका नाम है well of death. अब मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है इस टॉपिक में हमेशा प्रॉब्लम फेस करते हैं। है तो ये circular motion का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट, बट चमकता नहीं है, समझ में नहीं आता। और जब भी हम मेलों में जाते हैं या फेयर में जाते हैं और देखते हैं मजेदार सा गेम, तो हमें लगता है वाह क्या तो टैलेंटेड लोग हैं, क्या तो जिगरा है इनके पास कि ऐसे कौन गाड़ी चला सकता है एक vertical वॉल के ऊपर और कितनी तेज गाड़ी भगाते हैं। तो पूरी फिजिक्स इसकी मैं समझाता हूं आप लोगों को, समझिएगा। उसके बाद फिर आप खुद जानेंगे कि कितने बढ़िया तरीके से प्रॉपर फिजिक्स का पूरा कॉन्सेप्ट लगा हुआ है यहाँ पे। आइए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। तो देखिए, सबसे पहली चीज तो यह है कि जब कभी भी मैं एक वेल की बात करूंगा तो देखना जो भी डेथ वेल रहते हैं उनमें यहां पे vertical रहता है, बट उसके स्टार्टिंग में इस पोर्शन में यहां पे आप देखोगे वहां पे सारी गाड़ियां वगैरह सब रहती हैं। अब करता क्या है पर्सन, वो यहां से अपनी गाड़ी को स्टार्ट करना चालू करेगा ऐसे, फिर अपनी स्पीड बढ़ाएगा, स्पीड बढ़ाएगा, ऐसे ऐसे ऐसे, और इधर पहुंच जाएगा। इवन ये दो सेक्शन भी एकदम प्रॉपर vertical नहीं रहते, थोड़े बहुत टेपर्ड रहते, थोड़े बहुत कैसे रहते, ऐसे टेपर्ड से रहते, इस तरीके से, ठीक है। अब आओ समझते हैं कि वो असल में इस पॉइंट पे, क्योंकि देखो सबसे मेन जो प्रॉब्लम है ना वो यही है कि इस पॉइंट पे जब ऑब्जेक्ट है, जब इस पॉइंट पे ऑब्जेक्ट है तो वो मूव कर रहा है इस पर्टिकुलर सर्कल पे, राइट, और वो गिर नहीं रहा नीचे। यही तो सबसे बड़ी दिक्कत है कि सर वो गिर क्यों नहीं रहा नीचे। तो आइए उसी चीज को समझने की कोशिश करते हैं। कैसे जानेंगे? <clears throat> मैं एक काम करता हूं, इसको वर्टिकली मानता हूं, सिंपल रहेगा केस, क्योंकि यहां पे थीटा वीटा अलग एंगल आने पड़ेंगे। आप इसे वर्टिकली मान लो, ठीक है, आप इसे वर्टिकल ही मान लो, ओके। चलो देखो अब क्या सिनेरियो है। यहां से आदमी चालू हुआ, यहां से ऐसे जा रहा है, इधर फिर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, इधर प्रॉपर ऐसे घूमता हुआ यहां से ऐसे निकला और फिर ऐसे ही घूमते हुए आगे यहां पहुंच गया। अब देखो इस सिचुएशन में क्या होगा, यहां पे गाड़ी यहां पे है, ये रही आपकी गाड़ी, ओके, ये रही आपकी गाड़ी, और ये गाड़ी गिर नहीं रही है, ये गाड़ी गिर नहीं रही। क्यों नहीं गिर रही? अरे सर इस पे तो एक mg force लगना चाहिए ना, इसको तो गिरना चाहिए, बट ये गिर नहीं रही है। क्यों नहीं गिर रही? यही तो पूछने वाली बात है। वो गिर इसलिए नहीं रही होगी क्योंकि यहां पे कोई एक फोर्स होगा जो ऊपर की तरफ होगा। भाई जो आपका नॉर्मल फिजिक्स है वो फेल तो होगी नहीं, यानी यहां पे एक फोर्स जरूर होगा, और वो फोर्स कहां होगा? F ऊपर की तरफ। बिल्कुल सही बात है। अब सर ये F जो है ये तो होता है, इसकी एक वैल्यू होती है, इसकी लिमिट होती है, और इसकी लिमिट होती है न्यू टाइम्स नॉर्मल। अब यहां नॉर्मल कैसे आएगा? यहां नॉर्मल कैसे आएगा सर? हम नॉर्मली जैसे मान लीजिए इस ऑब्जेक्ट को मैं ऐसे vertical के साथ रखूंगा तो गिर जाता है, ये तो गिर जाता है, तो यहां पे नॉर्मल कौन प्रोवाइड करेगा? अब वही यहां पे कैच है, यहां पे नॉर्मल को प्रोवाइड करवाया जाता है गाड़ियों की स्पीड को ज्यादा करके। कैसे? देखो, जब गाड़ी की स्पीड बहुत ज्यादा होगी तो गाड़ी की स्पीड बहुत ज्यादा होगी, यानी गाड़ी को एक सेंटर की तरफ यानी इस डायरेक्शन में एक centripetal force चाहिए रहेगा, और वो centripetal force कौन प्रोवाइड करेगा? वो प्रोवाइड करेगा नॉर्मल रिएक्शन, वो प्रोवाइड करेगा नॉर्मल रिएक्शन। और नॉर्मल यहां पे वो नेसेसरी centripetal force प्रोवाइड करेगा जो कि इस गाड़ी को circular motion को प्रॉपर तरीके से एग्जीक्यूट करने में मदद करेगा, और साथ ही साथ नॉर्मल रिएक्शन के होने से friction की एक लिमिट बन जाएगी, और ये जो लिमिट है वो mg को बैलेंस कर देगा। तो यहां पे केस ये बन जाता है कि जो नॉर्मल है वो नेसेसरी centripetal force यानी mv square by r provide करने लगता है, और नॉर्मल के होने से एक friction हो जाता है, और friction बेसिकली आपकी mg को प्रोवाइड कर देता है। इसमें भी सिनेरियो देखिए भाई, friction आपके mg को बैलेंस कर रहा है, लेकिन friction के साथ तो एक समस्या है ना कि हमेशा वो लिमिट से कम होता है। यस, तो F की वैल्यू यानी mg की वैल्यू हमेशा लेसर देन होनी चाहिए FL से, और FL कितना हो जाएगा? न्यू टाइम्स नॉर्मल। एक सरफेस कोएफिशिएंट मान लेते हैं न्यू टाइम्स नॉर्मल, इसको यहां पे रखेंगे तो mg should be less than equal to nu, और नॉर्मल की वैल्यू कितनी आ गई? mv square by r। यहाँ पे m और m को कैंसिल करेंगे ना तो देखिए यहाँ पे वेलोसिटी की वैल्यू आ जाएगी। वेलोसिटी की वैल्यू क्या आ रही है? V square should be greater than equal to rg by nu, और यहाँ पे देखिए वैल्यू आ गई कि भाई वेलोसिटी जो होनी चाहिए वो under root of r g by nu से ज्यादा होनी चाहिए। तो जो death well डिजाइन करते हैं, जो death well डिजाइन करते हैं ना, वो पहले ही बता देते हैं, उन्हें न्यू की वैल्यू पहले पता रहती है, पता रहता है इसका रेडियस कितना भाई बनाया उन्होंने, और जी उन्हें पता है, ये फॉर्मूले के तहत पहले बता देते हैं इस कार वाले को, भाई देख तुझे जिंदा रहना है और अपना कारनामा दिखाना है, चाहता है ना कि तेरे ऊपर लोग तालियां बजाएं, तो तुझे यहां पे स्पीड 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रखनी पड़ेगी। अगर नहीं रखी तो भाई तुम धड़ाम से गिरोगे, और जो खेलने आए थे वो कुछ नहीं, तालियां तो छोड़ो, पैसे मांगने वापस आ जाएंगे। तो प्लीज अपनी स्पीड को इतना मेंटेन रखिएगा ताकि ये हो पाए। तो वो स्पीड रखता है उतनी स्पीड की वैल्यू इससे ज्यादा होनी चाहिए, अदरवाइज वो घूमेगा नहीं। मैंने यहाँ पे vertical इसलिए लिया ताकि नॉर्मल आ जाए, अगर मैं टेपर्ड लेता तो नॉर्मल का एक कंपोनेंट आता। मैंने कॉम्प्लेक्स ना करके सिंपल तरीकों से आपको समझाने की कोशिश की है। तो I hope आप लोगों को समझ में आए कि किस तरीके से well of death एग्जीक्यूट होता है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज है भाई, <clears throat> आप नीट 2025 की तैयारी जहां से भी कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज एक बहुत अच्छी जगह से लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। और टेस्ट सीरीज इन्फिनिटी लर्न की लाइव हो चुकी है, इसमें काफी यूनिक फीचर्स है, 27 AITS, 13 unit, 4 part, 10 grand test है, पूरा अपडेटेड नीट सिलेबस के according. 20 online NEET full state mock test मिलेंगे आपको, PYQ books भी मिलेंगी अलॉन्ग विद that. साथ ही साथ आपको एक मेंटोर मिलेगा, AI based mentor, जो कि आपको बताएगा आप क्या गलतियां कर रहे हो, कहां से आप इंप्रूव कर सकते हो। ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी एक बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस से। साथ ही साथ आप और डिस्काउंट चाहते हैं तो आदर्श 20 कोड यूज करेंगे, एक्स्ट्रा 20% डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो फटाफट जाइए, डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है, रजिस्ट्रेशन करिए और बेनिफिट्स यूज करिए। कुछ स्टार्टिंग के बच्चों को, कुछ लोगों के लिए यह भी फीचर लाइव है कि जो जल्दी ज्वाइन करेंगे उनको मेरे एंड से आपको प्रॉपर PYQs, मतलब पूरे प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे विद सोल्यूशन हमारे एंड से पुराने 20 सालों के, ठीक है। तो ये लिमिटेड लोगों के लिए अवेलेबिलिटी है, आप जल्दी जितना जल्दी रजिस्टर करेंगे उतना जल्दी हम लोग आपको ये चीजें सर्विस करवा पाएंगे। तो फटाफट जाइए, इस फीचर का यूज करिए। साथ ही इसका स्कोर एक बहुत ही लैंडमार्क स्कॉलरशिप टेस्ट है, ये हमारा उन सारे बच्चों के लिए एक गिव अवे है जो बहुत मेहनती हैं, जो पढ़ते हैं, जो चाहते हैं अपना करियर एजुकेशन के थ्रू आगे बढ़ाना, बट एजुकेशन का जो कॉस्ट है उनका एक बैरियर बन सकता है। तो हम ये स्कॉलरशिप एग्जाम लेकर आए हैं जिससे उनकी पूरी एजुकेशन कॉस्ट हम बेयर करेंगे, साथ ही साथ अलाउंसेस भी दे सकते हैं और आप लैपटॉप भी जीत सकते हैं। तो आपके जितने भी दोस्त यार, कोई पहचान का हो ग्रेड 3 से 12 के बीच में, उनको डेफिनेटली ये चीज रिकमेंड करिएगा। ओके, इन्फिनिटी लर्न की ऐप डाउनलोड आप कर सकते हैं, ऐप स्टोर और iOS दोनों पे अवेलेबल है। काफी अच्छे इंटरेस्टिंग फीचर्स है। एक अच्छे सीरियस एस्पिरेंट को डेफिनेटली इन्फिनिटी लर्न की ऐप रखनी चाहिए क्योंकि उससे वो अपनी तैयारी को काफी स्ट्रीमलाइन कर सकता है। तो इसी के साथ वीडियो को क्लोज करूंगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care all of you.